आज है 10 सितंबर 2024 दिन मंगलवार वेल्कम बैक टू क्लीन न्यूज यूपी चलिए देखते हैं उत्तरप्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को यूपी 99 शिक्षक भरती मामला सुप्रीम कोट निकल सुमवार को उत्तरप्रदेश में 99 शिक्षक भरती मामले से जोड़ी याचिका पर सुनवाई की और इलाबाद हाई कोट की आदेश पर रोक लगा दी मुक्या निकली सुनवाई 25 सितंबर को होगी सीजी आई ने सभी संबंदित पक्षों को लिखे दलीले पेश करने का निरदेश देती हुए कहा कि कोट इस मामले पर अंतियम सुनवाई करेगा अगले मां साड़े 350 से बढ़ कर साड़े सो यात्रियों किशंता वाला हो जाएगा प्रियाग राज य intellig पूरूर। की लिए अप्रिन का विस्ताच चल रहा है अगले मां यहां यहां अप्रिन पर तकरीबण 10 छोटे विमान एक सानत आसानी से खड़े हुपाएंघी गाज़यबाद चहर में रुकेगी बिजली का टाथी विद्ध निगम ने बनाया चालिस और सौ वाला ये खास प्लैन गाज़यबाद में रहने वालों के लिए अच्छी खबर है गाज़यबाद और चांसिंडन शेतर में बिजनस प्लैन के तहत विद्ध तापूर्ती सुधारी जाएगी इसके लिए विद्ध निगम ने टेंडर प्रक्रियाश शुरू कर दी है अगले 20 दिन में काम शुरू कर दिये जाएंगे चालिस से जादा इलाकों में जरजर बिजली कितार बदले जाएंगे सौ से जादा चोटी और बड़े ट्रांसफार्मर की शम्ता बढ़ाई जाएगी जिस सभी कारे बिजनस प्लैन वर्ष दो हज़ार चौबिस पच्छिस के तहत होंगे नाड़ा से घज़ाबाद के दूरी 16 किलो मेटर कम कर देगा ये पुल नाड़ा एक्स्प्रिस वे को ग्रीटर नाड़ा के ऐलजी चौक से जोड़ने वाले हिंडन पुल और अप्रोच रोट का काम पिछले 5 सालों से अटका हुआ है दो किलो मीटर लंबी सड़क और पुल का काम अगले डेड़ साल में पूर्ण होगा सड़क सेक्टर 146-147 में 45 मीटर चौड़ी सड़क से शुरू होती है और एक्वा लाइन मेट्रो के नीचे से होकर गुज़रती हुई हिंडर नदी पर बने पुल को पार करने के बाद न इमस ब्हु में 27 नए रेजिडेंट डॉक्टर्स की निच्टी की गई पिछले दिनों चे एन प्रक्रिया पूरी हुई 17 नए रेजिडेंट को चुना गया है ब्हु अस्पताल और 10 को ट्रामा सेंटर में तैनात किया गया है एक सांध डॉक्टर्स की निच्टी से मरीजों के इलाज और जांच में सहूलियत होगी IMS पी जूनियर रेजिडेंट और सीनियर रेजिडेंट की तैनाती की प्रक्रिया चल रही है लकनौ से निकलेगा नया एक्स्प्रेस वे तीन शेरों को मिलेगा नाया बत्थोफा लकनौ से आग्ना तक अवद एक्स्प्रेस वे एनज 25 के सबाना अंतर खरीब साड़े 3 किलो मीटर की दूरी तक चलेगा लकनो में ये एक्सप्रेस वे शहीद पत से शुरू होगा जो बंत्रा, बनी, दतौली और कांथा के रास्ते होते हुए कानपूर तक पहुचेगा लकनो कानपूर अवद एक्सप्रेस वे में लकनो जिले के कुल 11 गाओं पढ़ेंगे वहीं उन नाउजले के सबसे सादा 31 गाओं पढ़ेंगे लकनो कानपूर अवद एक्सप्रेस वे बनने में खरीब 4700 करोन रुपे का खर्चाएगा यूपी नेट यूजी राउंड दो कांसलिंग के लिए करें रजिस्ट्रेशन यूपी नेट यूजी कांसलिंग 2024 के दूसरे राउंड के लिए रेजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है रेजिस्ट्रेशन आफिशल वेबसाइट पर जाकर करना है रेजिस्ट्रेशन विंडो 9 सितंबर के सुभे 11 बजे ओपन हो गई इनके फीस 2000 रुपे है हाला कि जिन स्टूडेशन ने राउंड एक में रेजिस्ट्रेशन किया था उन्हें दुबारा रेजिस्ट्रेशन और फीस जमा करने की जरूरत नहीं है सरकारी कॉलेज में सीध आवंटित होती है तो 30,000 रुपे सिक्योर्टी मनी जमा करनी होगी यूपी ने साथ सालों में विकास और निवेश के नई युग में किया प्रवेश आईकिया स्टूर के शिलान ने आसकारिक्रम में बोले सीम योगी मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने कहा कि साड़े साथ वर्ष में उत्तर प्रदेश ने देश-दुनिया के निवेशकों का विश्वासर जित किया है आईकिया इंडिया उनी निवेशकों में सी एक है आईकिया इंडिया के द्वारा उत्तर प्रदेश में पच्पन सो करोड रुपे के निवेश प्रस्ताओं पर धन्यवाद ग्याप्रित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि उत्तर प्रदेश भारत के अंदर अब इन्वेस्टमेंट का ड्रीम डेस्टिनेशन बन गया है विषले साथ साल में प्रदेश न विकास और निवेश के नई युग में प्रवेश किया आगरा में समाजिक न्याय पचिंतन हुआ शरू केंद्रिया मंत्री रामदा साच्वले ने किया शुभार रम आग्रा में समाजिक नियाईवा अधिकारिता पचिंतन के लिए सुमवार से आग्रा में 36 राजियों के मंत्री सचिवने देशक सहे 215 प्रतिनिधी जुटना शुरू हो गए चातरवती पेंशन अधश ग्राम दक्षता कोशल वदिव्यांगों के लिए चलाई जा रही योजनाओ की राजवार समिक शाक की जाएगी रास्टिये नशा मुक्त भारत अभ्यान की एक्षन प्लान पर मंथन होगा शिविर कश भारम के इंद्रिया मंत्री रामदास आठवले नी किया वरंसी घाज़यबाद के बीच चलेगी पूजा एक्सप्रेस दशेरा से पहले बनारस और घाज़यबाद के बीच पूजा एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन किया जाएगा इस से यात्रियों को सहूलियत होगी इस्पेशल ट्रीन बनारस से प्रत्येक मंगलवार को जाएगी यूबी के छे जिलों में हजारों नौकरियां इंट्रव्यू दे कर पाएं 35,000 तक सेलरी वाली जो नीजे शेत्री के कमप्रीज में नौकरी तलाश रही युवाव के लिए बड़ी खुशकबरी है शेत्री असीवाय उजन विभाग की ओर से आज से और इस महीने के आखरी सब्तह तक मेरट मंडल के विभन जिलों में बड़े इस तरफ पर रोजगार मेले कायोजन किया जा रहा है ये रोजगार मेले अलग-अलग जिलों में अलग-अलग तारीखों पर लगाए जाएंगी साक्षातकार के बाद युवाओ को मौके पर जॉइनिंग लेटर भी दे दिया जाएगा मेरट बागपद घाज़बाद समेट कुल छे जिलों में इसी महीने भरती की प्रक्रिया पून कर ली जाएगी IIT BHU के शोद करता हूने विक्सित की उन्नत सोलर एनरजी तक्नीक लागत कम उत्पादन जादा IIT BHU के यांत्रे कभी यांत्रे के विभाग के शोद करता हूने सौरोजा उत्पादन में उन्नत सोलर एनरजी प्लांट के नई तक्नीक की खोच की ये नई डिजाइन का सोलर प्लांट पहले से चले आ रहे सोलर प्लांट से कम लागत में लग जाएगा वह यादिक विजली उतपादन भी करेगा इस संबंद में जानकारी देते हुए रिसर्च टीम का नितरत्व कर रहे मेकैनिकल इंजिनिरिंग विभाग के प्रोफेसर उन प्रकाश दिंग में बताया कि इस नवीन सोलर चिमनी पावर प्लांट डिजाइन में विशेश रूप से निर्मित इनलेट आकार और एक संकुचित कलेक्टर शामिल है अचाराजार करोड रुपे से तेरा सो एक्टियर में बसेगी नई काशी चालिस गाओं को मिला कर बनेगी छे टाउंशिप उत्तर प्रदेश में बाबा भोले की नगरी वारणसी को नया लुक देने की तयारी शुरू कर दी गई गातों मंदिरों गलियों के शेहर बनारस में बदलाओं के दौर में नई काशी बसाने की परियोजना को धरातल पर उतारने की और कदम बढ़ाए नई काशी में काशी दौर वर्ट सिटी, वैदिक सिटी, स्पोर्ट सिटी, वरोना सिटी और मैडिस सिटी बनेगी इन टाउंशिप को बसाने के लिए रिंग रोट किनारे के 40 गाओं की 1300 हेक्टियर जमीन के सर्वे का कारे पूरा हो चुका है जेपी इंफ्राटेक के 710 फ्लैट्स का पहला OC जारी नॉड़ा में बायर्स के चेहरे पर आई खुशी उत्रप्रदेश के नॉड़ा से बड़ी खबर निकल कर सामने आई है जेपी इंफ्राटेक में फसे बायर्स के लिए अच्छी खबर है नॉड़ा अथॉटी ने जेपी इंफ्राटेक को टेक ओवर करने वाली कंपनी सुरक्षा रियल्टर्स को 710 फ्लैट की OC चारी कर दी है जिसके चलते हैं इन बायर्स को सुरक्षा अंगले 2-3 दिन में पोजेशन लेटर आफर कर देगी इसके अलावा 1058 फ्लैट का OC लेने के लिए कंपनी की ओर से अथॉटी में और आविदन कर दिया गया है अगले 20-25 दिन में इनका भी OC नॉड़ा अथॉटी से मिलने की कंपनी को उमीद है यूपी से अब कट्या मारी होगी समापत फीडर्स पर लगे स्मार्ट मीटर रोकेंगे बिजली की छोरी किस फीडर से कितनी बिजली आप उरती हो रही है इसका पूरा हिसाब किताब रखने के लिए पीडर्स पर स्मार्ट मीटर लगाए जाने का सजलाज शुरू हो गया इससे बता चल जाएगा कि किस फीडर पर कितनी बिजली चोरी हो रही है इसके अलावा डिसमेंटल बॉक्स का जाल बिछाया जा रहा है इसमें सिर्फ वैद कनेक्शन धारियों की ही लाइन को जोड़ा जाएगा ये पूरा प्रयाज बिजली चोरी पर अंकुष लगाने के लिए किया जा रहा है डेल करोड से भरेंगे 112 सडकों के 500 गड़े मरमत के लिए शासन से जारी हो आप बज़ट बारिश से बदाल हो चुकी सडकों के मरमत के लिए शासन से बज़ट जारी हो गया है अलीगर में जीटी रोड को आरसी ए टाचूंगी बाईपास सहे 112 सडकों के मरमत का कारे जल्दी ही शुरू हो जाएगा बारिश के जलते हाईवे जीटी रोड समेच शहर से लेकर देहाचे त्रकी कई सडके बधाल हो चुकी है प्रदेश सरकार ने इनके मरमत के लिए प्रस्ताओं मांगे थे जिले से 112 सडकों का प्रस्ताओं भीजा गया था इसकूल में बच्चों को यातियात यमों का पाट पढ़ने के लिए बच्चों को सडक सुरक्षा की प्रती झागरू करना बहदावश शक है ताकि सडक पर होने वाली दुरगटनां को रोका जा सके सुल्टानपूर एंकाउंटर पाय मायावती की पहली प्रतिक्रिया इस सामने भाचपौर सफ़ा पर साधा निशाना सुल्टानपूर में टकेती की आरूपी मंगेश यादव के एंकाउंटर पर सियासत बढ़ती जा रही है एक तरह पकले शादव ने योगी सरकार पर आरूप लगाया कि एंकाउंटर जाती देखकर किया गया इस बीच बस्पा प्रमुक मायावती ने भी पहली प्रतिक्रिया दी है बस्पा प्रमुक मायावती ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि योपी के सुल्तानपुर जिले में एंकाउंटर के घटना के बाद से बीजेपी और सपा में गारून व्यवस्था को लेकर आरूप प्रत्यारूप लगाई जा रही है और अपराद अपरादी वर जाती के नाम पर जबरदस्ती के राजनीती की जा रही है जबकि इस मामले में ये दोनों चोर-चोर मौसीरे भाई जैसे हैं यूबिके जिले में धरादा कट रहे राशनकार्ड अब तक हजारों लोगों पर हुई कारेवाई अपात्र होते हुए भी प्रदान मंतरी गरीब कल्यान अन्य यूजना के तहट मुफ्त राशन का लाब ले रहे लोगों की सूची शासानिस्तर से जारी कर दी गई इसके बाद जिला इस्तर पर सत्यापन कर अपात्रों का नाम लाभार्टियों के सूची से हटाया जा रहा है उनके नाम पर बने राशनकार्ड को नरस्त किया जा रहा है सितंबर माँ में अपात्रों का नाम काटने का भियान में तेजी लाई गई कई दिन की गिरावट के बाद इस्तिर हुआ गंगा का जलस्तार हो रही निगरानी गंगा का जलस्तर कई दिन की गिरावट के बाद सुमवार को इस्तिर हो गया केंद्रिय चलायो की रिपोर्ट के अनुसार सुमवार की सुभे जलिस्तर 64.82 मीटर रिकॉर्ड किया गया NDRF जल पुलिस की टीम गंगा के जलिस्तर की निगरानी कर रही है पिछले सबता सुमवार से गंगा के जलिस्तर में गिरावच हो रही थी दो दीन सेंटीमीटर घंटे प्रती घंटा के रफतार से जलिस्तर में गिरावच हो रही थी साथ दिरों की गिरावच के बाद जलिस्तर सुमवार को इस्थिर हो गया बड़े जलिस्तर की आड़ में गंगा में बहाया जा रहा जहर जल निगम की जाच में हुई पुष्टी टेंडियों का जहरीला पानी सीवेज ट्रीटमेंट प्लान फेजने वाली पंपिंग स्टेशन ही गंगा को मैला कर रही है गंगा के बढ़ते जल इस्तर की आर में जाजमव में बने चार पंपिंग इस्टेशन से जहरी लापानी गंगा में बहाया जा रहा है ये खुलासा जल लिगम जलकल विभाग नगर लिगम और जटेटा के पदादिकारियों के साथ निरिक्षन में हुआ जाटेटा के टैपिंग पॉइंट की पास से गंगा में लाल रंगा पानी जाता दिखाई दिए जाजमा उशेतर में सीवा लाइन में भी क्यमिकल युक्तिपानी नजर आया उत्परदेश सरकार का बड़ा फैसला करोडों लोगों को फाइदा उत्परदेश सरकार ने बड़ा फैसला करते हुए परदेश को गरीब मुक्त परदेश बनाने की ठानली है उत्परदेश सरकार के इस बड़े फैसले के पीछे खुद मुख्यमंत्री योगिया इतनात की बड़ी सोच है दरसल उत्परदेश में लगबग 18 परतीशत लोग गरीबी की रेखा के नीचे निवास करते है बच्च 2013-14 में उत्परदेश में 43 परतीशत लोग गरीबी की रेखा के नीचे थी उत्ताप्रदेश सरकार ने ये तै किया है कि उत्ताप्रदेश को पूरी तरह से गरीब मुक्त प्रदेश बनाना है इसका मतलब ये हुआ कि उत्ताप्रदेश में ऐसी व्यवस्ता की जाए कि प्रदेश में एक भी व्यक्ती गरीबी की रेखा के नीचे ना रहने पाए 12,000 होम बायर्स हैं जिनके रजिस्ट्री के रास्ता साफ हो जाएगा बतादे कि आप रपाली के प्रोजेक्ट में 2019 में जारी सुप्रीम कोट के आदेश में ये प्रापधान रखा गया था कि संबंदित अथौर्टी अपने बकाई की वज़े से रजिस्ट्री के लिए एनोस प्लोट की नई आवासिये योजना लाने की तयारी कर रहा है ये योजना उन लोगों के लिए राहत की बात है जो पिछली योजना में किसी कारण वशावेदा नहीं कर पाए थे ये नई योजना जेवर के पास बन रहे नॉड़ा अंतरास्तिय हवाई अड़े के नजदी क इश structural में लाई जाएगी च्छाट तर च्रीक हे लिए यात्रियों के लिए कि पैहार के मुख्यत्यों हार च्छत पूजा पर यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे दौरा पांच special train का संचालन शुरू किया जाएगा इन train का संचालन 9 नवंबर से शुरू होकर 28 दिसम्बर तक किया जाएगा छटपूजा के लिए मतुरा जंक्षन से दर्भंगापुरी जोदपूर्मवू पुरे जाने वाले यात्रियों को बड़ी सौगात मिली है 9 नवंबर से 29 दिसम्बर विशेश ट्रीन का संचालन किया जाएगा तो ये थी आज की 25 पटाफट बड़ी खबरे अगर आपको ने उस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर सरु करें धन्यवाद